बरगद के बड़े पेड़ पर रानो चिड़िया अपने छोटे से घोंसले में अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। उसके बच्चे बहुत भूखे थे। मम्मा, मुझे खाना दो, मुझे बहुत भूख लगी है। मम्मा, मैं भी भूखा हूँ, भूख से मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। आप दोनों बच्चे घोंसले में छुपकर बैठ जाओ, मैं अभी अपने बच्चों के लिए दाना ढूंढ कर लाती हूँ। फिर छोटी चिड़िया तोते के पास जाती है। तोते तोते चलो दाना लेने जाते हैं।
मगर मेरे पास तो दाना है, मैं अपने लिए कल ही दाना ले आया था।
मुझ बेचारी के साथ कोई भी दाना लेने नहीं जाता, मैं किसी और पक्षी को साथ ले जाती हूँ। फिर छोटी चिड़िया आगे बढ़ती है। चिड़िया बड़े घर में रहने वाले कबूतर के पास जाती है। कबूतर कबूतर चलें एक साथ दाना लेने जाते हैं।
चिड़िया, तू ठहरी छोटी चिड़िया, तू छोटे से घर में रहती है, मैं बड़े घर में रहता हूँ, मैं तुम्हारे साथ दाना लेने नहीं जाऊंगा।
चिड़िया निराश होकर वहाँ से भी आगे चली जाती है। नहीं नहीं चिड़िया, मेरे पास तो मीठे फूलों का रस है, मैंने तो अभी अभी मीठे फूलों का रस पी लिया है। बुलबुल बहन, थोड़ा फूलों का रस मुझे भी दे दो, मेरे बच्चे कल से भूखे हैं। ये फूलों का रस बहुत मेहनत से निकलता है, मैं किसी को मुफ्त में फूलों का रस नहीं दे सकती। चिड़िया उड़ती उड़ती एक खेत में चली जाती है। वो खेत कालू कौवे का था। चिड़िया उस खेत से अपने बच्चों के लिए दाना ले लेती है। तभी पीछे से दुष्ट कौवा आकर छोटी चिड़िया को पकड़ लेता है और उसे एक पिंजरे में कैद कर देता है। छोड़ो मुझे, छोड़ दो, मुझे अपने बच्चों के पास जाना है।
एक चोरी करती हो, दूसरा मैं तुम्हें छोड़ दूं? ये खेत मेरा है, तुमने मेरे खेत से दाना क्यों चुराया?
गलती होगी किसान कौवे जी, मुझे माफ कर दें, मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे।
ऐसे कैसे छोड़ दूं? तुझे चोरी की सजा जरूर मिलेगी।
फिर चिड़िया उस कौवे से बचने का एक उपाय सोचती है। वो पास से गुजरते हुए तोते से कहती है, तोते तोते मेरी बात सुनो, अगर तुम मुझे इस कौवे से आजाद करवा दो तो मैं तुम्हें अपने दो सोने के अंडों में से एक सोने का अंडा दूंगी। तोता रुक जाता है।
नहीं नहीं, अगर तुम अपने दोनों ही सोने के अंडे दे दो तो मैं उनमें से एक अंडा इस कौवे को देकर तुम्हें आजाद करवा सकता हूँ।
ये सुनकर कालू कौवा लालच में आ जाता है और वो तोते से कहता है,
चलो चलो तोते, भाग यहाँ से, ये मेरा और चिड़िया का मसला है, हम कर लेंगे।
तोता वहाँ से चला जाता है। कौवे, तुमने तोते को क्यों भगा दिया? वो मुझे आजाद करवाने वाला था।
तुम ऐसा करो, अपने दोनों सोने के अंडे मुझे दे दो, फिर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा।
तो फिर लाओ गोबर, मैं जैसे ही वो सोने के अंडे दूंगी तो तुम वो सोने के अंडे गोबर में छुपा लेना, ताकि कोई लालची इंसान तुमसे वो अंडे छीन ना ले।
मैं अभी गोबर लेकर आता हूँ।
अरे अरे, मुझे आजाद तो करते जाओ ताकि मैं सुनहरी दाना खा सकूं। अगर मैं सुनहरी दाना खाऊंगी तो फिर ही मैं सोने का अंडा दूंगी। फिर कालू कौवा चिड़िया को आजाद कर देता है और उसे पिंजरे से बाहर निकाल देता है।
तुम सुनहरी दाना खाओ, ये सारा खेत मेरा ही है, जितने भी सुनहरी दाने हैं तुम वो खा सकती हो, और मैं अभी गोबर लेकर आता हूँ।
फिर कौवा गोबर लेने चला जाता है। लालची कौवा सोने के अंडे लेने चला है और इसे मिलेगा गाय का गोबर। चिड़िया जी भर के दाना खाती है और अपने बच्चों के लिए दाना लेकर वहां से भाग जाती है।
चील दी चील दी, अपनी गाय का कुछ गोबर मुझे दे दो।
ये तो कोई पागल कौवा है जो गोबर मांग रहा है। पहले तुम मेरे बाड़े की सफाई करो, फिर मैं तुम्हें कुछ गोबर दे दूंगी। कौवा चील के बाड़े में झाड़ू लगाता है। वो बाड़े की अच्छे से सफाई करता है और फिर चील से थोड़ा सा गोबर लेकर वहां से चला जाता है। जब कौवा अपने खेत में जाता है तो वहां चिड़िया नहीं थी।
मैं लुट गया, मैं लुट गया। उस चालाक चिड़िया ने मुझे सोने के अंडों का लालच दिया और मैं उल्लू बन गया।
तोता फिर से वहां आता है।
लालची कौवे, मैं चिड़िया की बात समझ गया था कि वो तुम्हें लालच दे रही है, इसलिए मैंने चिड़िया से दोनों अंडे मांगे थे ताकि तुम लालच में आ जाओ। अब तुम ऐसा करो, इस गोबर से हार बनाकर गले में डाल लो। <laughs>
ऐसा कहते हुए तोता वहां से भाग जाता है और कौवा गोबर को देखता रह जाता है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। दूर किसी जंगल में एक चिड़िया अपनी एक बेटी के साथ रहती थी। वह जंगल में चूड़ियां बेचकर अपना गुजारा करती थी। चूड़ियां ले लो चूड़ियां, रंग बिरंगी सतरंगी चूड़ियां ले लो। बुलबुल वहां आती है। लाओ चिड़िया, मुझे चूड़ियां दे दो। तुम्हारी चूड़ियां सस्ती भी हैं और मजबूत भी। हम पक्षियों को और क्या चाहिए। बुलबुल चूड़ियां लेकर वहां से चली जाती है। उसी जंगल में गोरी कौवी की भी चूड़ियों की दुकान थी। वो सस्ती चूड़ियां महंगे दामों बेचती थी, जिसकी वजह से जंगल के सभी पक्षी Rano Chidiya से चूड़ियां लेते थे। अरे चिड़िया, क्यों इधर उधर फिर रही हो? क्यों दिन रात मेहनत करती हो? मैंने कई बार कहा है तुझसे, मैं कांच की चूड़ियां बेचती हूँ, तुम अपनी चूड़ियां मुझे दे दो, मैं बेच दूंगी तुम्हारी चूड़ियां और तुम आराम से घर जाकर बैठो। नहीं नहीं गोरी कौवी, वैसे भी मैं घर नहीं बैठ सकती। मैं जितना कमाती हूँ मैं अपने परिवार के साथ खुश हूँ। मेरी पीतल की चूड़ियाँ पहनने से पक्षियों के खून भी नहीं निकलता और तुम्हारी कांच की चूड़ियाँ कई पक्षियों को जख्मी कर चुकी हैं।
ये सुनकर गोरी कौवी गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। घर आकर मम्मा चिड़िया सारी बात अपनी बेटी गुड़िया को बताती है। आपने ठीक किया मम्मा, वो गोरी कौवी खुद तो बहुत लालची है और आपको भी आलसी बनाने की कोशिश कर रही है। वो आपकी मजबूत चूड़ियाँ बेचकर ज्यादा पैसे कमाना चाहती है। अरे बेटी, मुझे याद आया, पास वाले जंगल में मेला लगा हुआ है। मैं कल अपनी चूड़ियाँ लेकर वहाँ जाऊंगी। शाम तक सारी ही चूड़ियाँ बिक जाएंगी मेले में। उधर गोरी कौवी भी मेले पर चूड़ियाँ बेचने की तैयारी कर रही थी। मेला है, क्या अच्छा क्या बुरा, सब माल बिक जाएगा। मैं ये वाली कुछ ज्यादा ही हल्की चूड़ियाँ मेले पर बेचने ले जाती हूँ। फिर दूसरे दिन चिड़िया भी अपनी चूड़ियाँ लेकर मेले पर पहुँच जाती है। चूड़ियाँ चूड़ियाँ, पीतल की रंग बिरंगी मजबूत चूड़ियाँ ले लो, चूड़ियाँ ले लो, चूड़ियाँ। अच्छी अच्छी चूड़ियाँ, मजबूत चूड़ियाँ, चिड़िया से अच्छी है मेरी चूड़ियाँ, ले लो ले लो, सब ले लो। हरियाली तोती गोरी से चूड़ियाँ लेने आती है तो गोरी से एक चूड़ी टूट जाती है और हरियाली तोती का पंख घायल हो जाता है। अरे कमबख्त तोती, अंधी हो, देख नहीं रही हो?
अरे अरे, एक मेरा पंख घायल कर दिया और दूसरा मुझे ही बुरा भला बोल रही हो, मैं नहीं लूंगी तुमसे चूड़ियाँ।
फिर हरियाली तोती चिड़िया के पास जाकर चूड़ियाँ पहना लेती है। हरियाली को घायल देखकर शाम तक कोई भी गोरी कौवी के पास नहीं जाता। सभी पक्षी चिड़िया से चूड़ियाँ खरीद लेते हैं। गोरी कौवी गुस्से में अपनी चूड़ियों की टोकरी उठाकर वहाँ से चली जाती है। शाम तक चिड़िया की सारी ही चूड़ियाँ बिक जाती हैं और चिड़िया को अच्छा मुनाफा होता है। चिड़िया भी अपने घर चली जाती है। <laughs> गुड़िया गुड़िया बेटी, गोरी कौवी की एक भी चूड़ी नहीं बिकी और मेरी सारी ही चूड़ियाँ बिक गईं। मम्मा, उसकी सारी चूड़ियाँ दो नंबर होती हैं, बिकेंगी कैसे? कालू, ओए कालू, अब मैंने भी फैसला कर लिया है, या इस जंगल में मैं चूड़ियाँ बेचूंगी या वो चिड़िया की बच्ची।
तो फिर मुझे उस चिड़िया का कुछ करना ही होगा। मैं आज ही उस चिड़िया की सारी चूड़ियाँ उठाकर नदी में फेंक देता हूँ।
फिर कालू कौवा ऐसा ही करता है। जैसे ही रात होती है, कालू कौवा घर से निकलता है और चिड़िया की चूड़ियों की टोकरी उठाकर भाग जाता है। कालू कौवा सीधा नदी पर जाता है और चिड़िया की चूड़ियों वाली टोकरी नदी में फेंक देता है। सुबह उठकर चिड़िया रोने लग जाती है। <laughs> कोई जालिम मेरी चूड़ियाँ चुरा कर ले गया। मम्मा, वो बहुत गंदा पक्षी है जिसने भी हमारी चूड़ियाँ चुराई हैं। मम्मा चिड़िया रोती हुई नदी पर जाती है तो उसे नदी के पास पपीते का बड़ा पेड़ आवाज देता है।
चिड़िया चिड़िया, मैं जानता हूँ तुम्हारी चूड़ियाँ कालू कौवे ने नदी में फेंक दी हैं, मगर तुम चिंता ना करो।
पेड़ जी, मैं कैसे चिंता ना करूं, मैं वो चूड़ियां बेचकर ही तो अपना पेट भरती थी।
चिड़िया, तुम मेरा ये एक पका हुआ पपीता तोड़कर ले जाओ, ये तुम्हारे बहुत काम आएगा।
फिर चिड़िया उस पपीते के पेड़ से एक पका हुआ पपीता तोड़ती है। चिड़िया हैरान हो जाती है। वो जैसे ही पपीता तोड़ती है वो सोने के पपीते में बदल जाता है। ये ये तो सोने का पपीता है।
<laughs> हैरान हो गई हो ना? जाओ जाओ चिड़िया, ऐसे ही अच्छाई के काम करना और हमेशा दूसरों का भला करती रहना, कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
फिर चिड़िया खुशी खुशी वहां से चली जाती है। कालू कालू भैया, तुम्हारा धन्यवाद जो तुमने मेरी चूड़ियां नदी में फेंक दी। देखो तो मुझे उन चूड़ियों के बदले में क्या मिला है। सोने का पपीता देखकर कालू कौवा और गोरी कौवी तो हैरान हो जाते हैं। क्या ये कैसे हो सकता है? फिर कालू कौवा और गोरी कौवी भागे भागे जाते हैं और अपनी सारी चूड़ियां नदी में फेंक देते हैं और वहां बैठकर सोने के पपीते का इंतजार करने लगते हैं। मगर वो तो बहुत बुरे पक्षी थे, उन्हें ठेंगा मिलता है और वो शाम को रोते हुए खाली हाथ ही घर वापस आ जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।